नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि बिना BELIEVE के भी आप कैसे अपनी डिज़ायर्स को manifest कर सकते हैं। अब अगर आप law of attraction को फॉलो कर रहे हो और लंबे समय से फॉलो कर रहे हो तो आप ये तो जानते ही होंगे कि मैनिफेस्टेशन के लिए BELIEVE करना बहुत ज़रूरी है और ये एक हद तक सही भी है, लेकिन ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि अगर आप BELIEVE नहीं कर सकते तो आप manifest नहीं कर सकते। अब इसको एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपको बताऊं तो आप अपनी लाइफ में ही इसे देख सकते हो। आपने अपनी लाइफ में ऐसी बहुत सारी चीज़ manifest की होंगी ऑलरेडी, अच्छी भी और कई बार ऐसी बुरी चीज़ें भी जो आप नहीं चाहते हो अपनी लाइफ में, और उसे manifest करने के बाद चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो, ये चीज़ आपके माइंड में हमेशा आई होगी कि मुझे BELIEVE नहीं होता कि ये चीज़ मेरे साथ कैसे हो सकती है। जैसे मैंने ये चीज़ manifest कर ली, मुझे BELIEVE नहीं होता, या मेरा स्पेसिफिक पर्सन manifest हो गया, मुझे BELIEVE नहीं होता कि ये सब सच है, मुझे ये जॉब मिल गई, मुझे BELIEVE ही नहीं होता, आज भी ये चीज़ ड्रीम सी लगती है। तो अगर आप इन स्टेटमेंट्स में कभी भी आए हो और इन स्टेटमेंट का कभी भी आपने यूज़ किया है तो आप इस बात को खुद ही समझ सकते हो कि हाँ, BELIEF उतना भी नेसेसरी नहीं है जितना कहा जाता है, क्योंकि ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपकी लाइफ में हुई है या हो रही है जो आपको BELIEF नहीं था लेकिन हो गई। अब BELIEF नहीं था लेकिन कैसे हो गई, अब इसका आंसर आता है इस जगह पे कि BELIEF से भी बढ़कर एक ऐसी चीज़ है जो आपकी लाइफ में सारी चीज़ों को manifest करती है, और वो है आपकी एक्सपेक्टेशंस। BELIEF से भी ज़्यादा मैटर करते हैं आपके एक्सपेक्टेशंस कि आप क्या एक्सपेक्टेशंस रखते हो अपनी लाइफ से, अपनी डिज़ायर्स के manifest होने या ना होने से। जिस तरीके की आपकी एक्सपेक्टेशंस होती हैं उसी तरीके की आपकी मैनिफेस्टेशंस होती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप कोई चीज़ अपनी लाइफ में manifest कर रहे हैं, जैसे अगर आप गवर्नमेंट जॉब manifest कर रहे हैं और आप ऑलरेडी बहुत सारे अटैम्प्ट्स कर चुके हैं और आपका ये लास्ट अटैम्प्ट अगर आ जा रहा है, तो एक्सपेक्टेशन जब आप इस तरीके से निकलते हो इतने सारे फेलियर्स में से, तो कई बार एक्सपेक्टेशंस इस तरीके की बन जाती है कि मैं कितना भी कर लूँ एट the and मेरे से वो चीज़ निकल ही जाती है। अब इसकी वजह से आपका एक्सपेक्टेशन क्या बनता है? आपका एक्सपेक्टेशन ये बनता है कि आगे भी ये चीज़ ऐसे ही होने वाली है, चाहे मैं कुछ भी कर लूँ, जितना भी पढ़ लूँ, जितनी भी टेक्निक्स कर लूँ, एट the end मुझे वो चीज़ नहीं मिलेगी। अब इसे आप कह सकते हो कि ये BELIEF है, लेकिन BELIEF से भी ज़्यादा आप देखोगे कि ये एक्सपेक्टेशन है। तो इस वाली एक्सपेक्टेशन के साथ जब आप किसी प्रोसेस को करते हो या टेक्निक करते हो, जैसे law of attraction को फॉलो करते हो इस जगह पे, तो एट the end expectation यही होती कि ये चीज़ नहीं होने वाली, और जब उसका रिजल्ट आता है और वो चीज़ आपकी लाइफ में से निकल जाती है तो ये स्टेटमेंट फिर निकलता है कि मुझे पहले ही पता था कि ऐसा ही होने वाला है। जॉब सिर्फ उनको मिलती है जिनकी पहचान है, जिनकी पहुंच है, जिनके पास पैसे हैं या रिजर्वेशन है। अब चाहे आपके माइंड ने बहाना जो भी दिया हो वो मैटर नहीं करता, मैटर सिर्फ ये करता है कि आपके माइंड में एक्सपेक्टेशन थी कि आप कुछ भी कर लो, एट the end आपका रिजल्ट उसी तरीके का आने वाला है जैसा आप एक्सपेक्ट करते हो। तो इस जगह पर जो एक्सपेक्टेशन थी वो आपकी नेगेटिव एक्सपेक्टेशन थी, और इस नेगेटिव एक्सपेक्टेशन में आप इसी तरीके की चीज़ों को manifest करते हो। अब इसका एक पॉजिटिव एग्जाम्पल अगर आप देखो, अब आप ये बात जान चुके कि हाँ ऐसा होता है कि एक्सपेक्टेशंस की वजह से आपकी लाइफ में मैनिफेस्टेशंस होती है। अब आप अपनी एक्सपेक्टेशंस को चेंज करने पे फोकस करोगे, ना कि अपने BELIEF को। अब पास्ट से रिलेटेड आपका जो भी BELIEF रहा वो BELIEF बना एटलीस्ट, यानी कोई चीज़ आपकी लाइफ में रियलिटी नहीं बनती तो आप उसको BELIEVE नहीं करते। अब पास्ट में आप अपने एग्जाम्स में इतने अटेम्प्ट्स देते आए, और एट द एंड आपको पता चला आपका नहीं होता है। इससे यहाँ पर आपका BELIEVE बना, लेकिन इससे आगे जो आपकी एक्सपेक्टेशंस है उसको चेंज करना अपने BELIEVE को चेंज करने से कहीं ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब आप manifest कर लेते हो तो आपका BELIEVE तो वैसे ही बन जाएगा, लेकिन आप समझ जाते हो कि हाँ मेरी एक्सपेक्टेशन ऐसी रहती है। और सिर्फ आप इस चीज़ को गवर्नमेंट जॉब वाले एग्जाम्पल के तौर पे नहीं, अपनी लाइफ में सारी चीज़ों के एग्जाम्पल्स के तौर पे देखिएगा। अभी आप में से जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, आपकी लाइफ में कोई ना कोई desire आपकी इस वक्त सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। वहीं पे आप देख लो कि पास्ट में आपके साथ क्या हुआ है, आपका करंट BELIEF उसकी वजह से क्या बना है और उसकी वजह से आपकी आगे की एक्सपेक्टेशंस क्या हैं और किस एक्सपेक्टेशन के साथ आप किस प्रोसेस को यूज़ कर रहे हो। आप उसी से समझ जाओगे आप आने वाले टाइम में क्या manifest करने वाले हो। घबराने वाली बात नहीं है, मैं भी समझ सकता हूँ कि आप में से मोस्टली लोग जो ये वीडियो देख रहे हो उन्हें यही लग रहा होगा कि आपकी एक्सपेक्टेशंस इस तरीके की है कि आने वाले टाइम में आप उस चीज़ को नहीं manifest कर पाओगे। लेकिन आप अपनी desire को manifest नहीं कर पाओगे, ऐसा तभी होगा जब आप इस एक्सपेक्टेशन को चेंज नहीं करोगे। अगर आप इस एक्सपेक्टेशन को चेंज कर देते हो तो डेफिनेटली आप manifest करोगे। अब जब आपको कुछ manifest करना होता है ना, तो आपको बहुत ज़्यादा जिद्दी होना पड़ता है अपनी लाइफ में, क्योंकि BELIEVE के तौर पे लोग अपनी एक्सपेक्टेशंस को देखते हैं, आपकी एक्सपेक्टेशंस को देखते हैं, आप भी अपनी एक्सपेक्टेशंस को उसी तरीके से देखते हो। जैसे कोई मैनिफेस्टेशन का एक्सपीरियंस होता है, अगर आप अपनी लाइफ में देख रहे हो कि कोई पर्सन है, आप तो हो ही, आपके अराउंड भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इस चीज़ को नहीं कर पाए, तो एक्सपेक्टेशन यही हो जाती है कि सिर्फ उन्हीं का होगा जिनके पास पैसे है या पहचान है या जो भी डिफरेंट डिफरेंट रीजंस। अब ये सारे देखोगे तो एक्सपेक्टेशंस है, BELIEVE से भी ज़्यादा ये एक्सपेक्टेशंस है, और ये एक्सपेक्टेशंस ज़्यादा इसीलिए है क्योंकि इस पे आपका BELIEF है। अब BELIEF क्या है? रियलिटी है जो इस वक्त बनी है, लेकिन रियलिटी क्या है? रियलिटी सिर्फ वो थॉट्स है जिस पे आप कंटिन्यूसली फोकस्ड होते हो। यानी हमारा माइंड एक ऐसा है जो कभी भी शांत नहीं बैठता है, एक पल भी वो शांत नहीं बैठेगा क्योंकि वो बना ही है फोकस करने के लिए। अगर आप उसे अपने हिसाब से फोकस करना नहीं सिखाओगे तो वो किसी ऐसी जगह पे फोकस कर देगा जो आपकी लाइफ में वैल्यू नहीं देगा, उल्टा आपकी लाइफ में परेशानी देगा। जैसे अगर आप कोई काम कर रहे हो, जैसे अपना ही मैं बताऊँ तो अगर अभी मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद मैं फ़ोन चलाने लगूंगा, फ़ोन चलाने के बाद मैं कुछ और करने लगूंगा, उसके बाद मैं कुछ और करने लगूंगा। माइंड को एक वक्त में एक दो चीज़ों की ज़रूरत होती है अपने माइंड को इंगेज रखने के लिए, और हम अगर फोकस ना करें तो हमारा ध्यान इधर उधर भटकता है। सेम वो चीज़ होती है कि जब आप अपनी लाइफ में कोई चीज़ manifest कर रहे होते हो तो ना चाहते हुए भी आपका ध्यान उन चीज़ों पे जाता है जो आपको लगता है कि रियलिटी है। और जैसा कि abraham hicks कहती है कि रियलिटी कुछ नहीं होती, फैक्ट कुछ नहीं होता, आपका फोकस सब कुछ होता है। आप जिस चीज़ पे फोकस करोगे वो आपकी रियलिटी बनेगी, वो आपका फैक्ट बनेगा। आप अपनी लाइफ में गवर्नमेंट जॉब manifest करना चाहते हो, या आपकी लाइफ की रियलिटी नहीं है अभी, या आपको लगता है कि ये आपकी रियलिटी नहीं बनेगी, तो ये रियलिटी आपकी नहीं बनने वाली। लेकिन अगर यही देखोगे तो इसी तरीके के जो सिचुएशन में आप हो उसी तरह की सिचुएशंस में बहुत लोगों ने उस जॉब को manifest भी किया है, बहुत लोग उस जगह पे पहुंचे भी हैं।
अब ये चीज़ उनकी लाइफ का फैक्ट है, उनकी लाइफ का फैक्ट डिफरेंट हो गया, आपकी लाइफ का फैक्ट डिफरेंट हो गया। तो जब ये चीज़ डिफरेंट हो गई तो इसको फैक्ट नहीं कह सकते, उसके फोकस को और आपके फोकस को फैक्ट कह सकते हैं कि उसने अपना फोकस कहीं और रखा, उसका manifest हो गया, आपने अपना फोकस कहीं और रखा, आपका manifest नहीं हुआ। तो इस तरीके से हम अपने फोकस को शिफ्ट करके अपनी मैनिफेस्टेशंस को करते हैं और एक्सपेक्टेशन से हम अपनी मैनिफेस्टेशंस को करते हैं। और जब आप मैनिफेस्टेशन कर रहे होते हो तो आपको बहुत ज़्यादा ज़िद्दी होना पड़ता है। पूरी दुनिया जिस डायरेक्शन में जा रही होती है उसके अगेंस्ट जाना होता है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि पूरी दुनिया किसी चीज़ के पीछे भाग रही है तो वही चीज़ सच है, या पूरी दुनिया आपको किसी चीज़ को सिखा रही है कि ये जीने का सही तरीका है, तो ज़रूरी नहीं कि सब भाग रहे हैं उस चीज़ के पीछे तो वो सच है। और जैसा abraham hicks कहती हैं कि अलाइनमेंट वाले रास्ते पे आपको कभी भीड़ नहीं मिलेगी। अब जैसे मैं अपने कंटेंट की बात करूँ, मेरे जैसा कंटेंट और कोई नहीं बनाता। अब इस चीज़ को मैं प्राउडली भी कह सकता हूँ और एक एग्जाम्पल के तौर पे भी कह सकता हूँ। अब चाहे दुनिया में किसी की भी वीडियो देख लो, चाहे वो hindi में हो चाहे वो इंग्लिश की हो, आपको मेरे जैसा कंटेंट कहीं भी नहीं मिलेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। मोस्टली क्रिएटर्स जो वीडियोस बनाते हैं वो रैंकिंग के तौर पे या एसईओ के तौर पे बनाते हैं, ताकि उनकी वीडियोस रैंकिंग पे ज़्यादा हो या वायरल ज़्यादा हो, यानी उसमें व्यूज़ ज़्यादा आए और सब्सक्राइबर्स ज़्यादा बढ़े। और मैं जैसे वीडियोस बनाता हूँ, मेरे लिए ये एक्सपेक्टेशन होती है कि मेरी वीडियोस उन तक ही पहुँचे जिन तक पहुँचनी चाहिए, जिन तक पहुँचे उन्हें समझ में आए और वो अपनी लाइफ को चेंज कर पाए। अब इस जगह पे मेरी एक्सपेक्टेशन ये होती है कि हाँ, इस जगह पे लिमिटेड लोग ही होंगे, और लिमिटेड लोग हैं, मुझे इस बात से कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि लिमिटेड होंगे मेरे लिए भी हैंडल करना ईजी होगा और मैं समझ पाऊंगा कि आप इस बात को समझ रहे हो, तो इसके आगे मैं जा सकता हूँ, इस टॉपिक को और वास्ट बना सकता हूँ, क्योंकि मोस्टली जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं ना वो पुराने ही ज़्यादा हैं और मेरी टीचिंग्स को बहुत बेटर समझते हैं, तो इसकी वजह से मैं इस जगह पे और एडवांस जा पाता हूँ और वो और ज़्यादा इसको बेटर समझ पाते हैं। और जो मैं बोलूँ मेरे क्लाइंट्स भी है, चाहे वो सबलिमिनल के हो चाहे वो पर्सनल सेशंस के हो, वो भी ज़्यादा रेपिटेटिव ही है, यानी पुराने ही हैं, न्यू भी होते हैं लेकिन कम। तो मेरी एक्सपेक्टेशन मेरे कंटेंट से या मेरे काम से यही होती है कि मैं किसी को अगर कोई चीज़ सिखा रहा हूँ, चाहे किसी भी तरीके से हो, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, ऑफलाइन तो नहीं सिखाता, ऑनलाइन ही अगर आप देखो तो या तो फ़ोन कॉल्स होते हैं या तो मेरी यूट्यूब की वीडियोज़ होती हैं या फिर पहले क्लासेस होती थी। तो इस जगह पे अगर मैं जिनको भी सिखाता हूँ फिर उनके क्वेश्चन ही उस तरीके के हो जाते हैं जिस तरीके से मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि सामने वाला मुझसे पूछेगा कि इस जगह पे मेडिटेशन नहीं हो रहा है या इस जगह पे रेजिस्टेंस आ रही है, इस जगह पे अलाइनमेंट में कैसे आऊँ। तो ऐसे में फिर मैं समझ पाता हूँ और आगे बढ़ पाता हूँ। और एट the end मेरा एक्सपेक्टेशन ये होता है कि जो भी मेरे कंटेंट को कंज्यूम करे उनकी लाइफ में वैल्यू ऐड हो, और जो भी जुड़ता है वो मेरे साथ लाइफ टाइम की तरह जुड़ जाता है। तो उसकी वजह से ये होता है कि मुझे क्लाइंट्स की कमी नहीं होती। तो ऐसे बोलूँगा तो मैनिफेस्टेशन होती है। अब जब आप ऐसे कुछ manifest कर रहे होते हो और आप ज़िद्दी हो रहे होते हो, यानी यहाँ पे ज़िद्दी होना, एक तरफ आप देखो कि ऐसे कंटेंट है जहाँ पे वायरलिटी बहुत ज़्यादा है, वीडियो में व्यूज़ बहुत ज़्यादा है, अगर उन टॉपिक्स पे मैं भी वीडियोस बनाऊँ तो मुझे भी ज़्यादा व्यूज़ ज़्यादा सब्सक्राइबर्स मिलेंगे। और पूरी दुनिया उसी तरीके का कंटेंट बनाना चाहती है, सिर्फ law of attraction में नहीं, लाइफ की हर कैटेगरी में। वहीं दूसरी तरफ मैं चुनता हूँ अलाइनमेंट वाला रास्ता, जहाँ पर भीड़ कम होती है और यहाँ पर मैं ऐसा कंटेंट चूज़ करता हूँ जहाँ पर मैं अपने तरीके से ही चलूँ, क्योंकि मुझे चाहिए इस तरीके से कि मैंने जैसे law of attraction सीखा है, मैं जो अपनी लाइफ में फॉलो करता हूँ वही लोगों को बताऊँ, क्योंकि मुझे पता है कि यह हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। नहीं यकीन तो आप आजमा कर देख सकते हो कि जब आप इस तरीके से law of attraction को फॉलो करोगे आपको रिजल्ट मिलेंगे, इस तरीके से नहीं फॉलो करोगे आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे। तो इस कॉन्फिडेंस के साथ मैं इस जगह पे ये कंटेंट को डिलीवर करता हूँ। तो यहाँ पर मेरी एक्सपेक्टेशंस इस तरीके की हो जाती है। तो चाहे दुनिया का दूसरा साइड कुछ भी बोल रहा हो, मेरा साइड ये है, मैंने अपना साइड चूज़ किया है। तो इसको अगर समराइज़ करूँ तो मैं एट the end कहना ये चाहता हूँ कि आप अपनी लाइफ में जो भी manifest कर रहे हो, ज़िद्दी इतने ज़्यादा बनो कि मेरा वे जो है वो मेरे लिए परफेक्ट है, मुझे किसी दूसरे वे में जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर मुझे ये चीज़ चाहिए तो यही चीज़ चाहिए। अब उस चीज़ को अगर पाना है, वो desire मेरी है, तो उसके लिए जो कीमत चुकानी है मैं ही चुकाऊंगा। तो जैसे ये एक फिल्म का डायलॉग है, मेरे लाइफ में मैं बोलूँगा मेरे माइंड में हमेशा से बैठा हुआ है जब से मैंने पहली बार इसको सुना था। और ये डायलॉग था एकता कपूर की मूवी का जिसमें गोविंदा थे, और उस मूवी का नाम है क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता। उसमें गोविंदा वकील बनने आते हैं और बहुत झूठ वूठ बहुत ज़्यादा बोलते हैं, यानी बहुत कॉमेडी फिल्म है। लेकिन वो कॉमेडी फिल्म के तौर पर भी अगर आप देखो तो इस वाले सेंटेंस में जो वो एफर्मेशन की तरह ही है, इतना परफेक्ट ये उनका डायलॉग था। वो अपने फ्रेंड जो सतीश कौशिक होते हैं, वो उनके फ्रेंड होते हैं, उनको वो बोल रहे होते हैं कि अमीर आदमी बनने का सपना मैंने देखा है और अमीर आदमी बनने के लिए जो कीमत चुकानी पड़ेगी वो भी मैं ही चुकाऊंगा। इस शहर में अगर कोई सबसे बड़ा वकील होगा तो उसका नाम राज मल्होत्रा होगा। सबसे बड़ा बंगला जिसका होगा वो राज मल्होत्रा का होगा। सिग्नल पे जो गाड़ी सबसे लंबी और सबसे महंगी रुकेगी वो गाड़ी राज मल्होत्रा की होगी और राज मल्होत्रा मैं हूँ। तो इस तरीके से उनका डायलॉग था। तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो इसका इम्पैक्ट मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा रहा। अब चाहे मूवी में उसका सीन्स जिस तरीके का भी हो, लेकिन ये डायलॉग अगर आप देखोगे तो पूरी तरह से परफेक्ट है कि जहाँ पर आप जिम्मेदारी अपनी पूरी अपने ऊपर ले रहे हो, बाहर किसी पे ब्लेम नहीं जा रहा है। अगर मेरा सपना है इस गवर्नमेंट जॉब को manifest करने का, दुनिया जो भी बोले, जो कीमत चुकानी है मुझे चुकानी है। यानी ये यूनिवर्स का और मेरा पर्सनल मैटर है, किसी तीसरे को मैं घुसने नहीं दूंगा इस जगह पे। अगर मुझे किसी स्पेसिफिक पर्सन को manifest karna hai तो मुझे उसे manifest karna hai, तो जो करना है मैं करूँगा। मेरे और यूनिवर्स के अलावा कोई तीसरा यहाँ पे नहीं घुसना चाहिए। और इसी तरीके से लाइफ की सारी मैनिफेस्टेशंस होती है। जब आप इतने स्ट्रांग होते हो ना अपने वर्ड्स में या अपनी फीलिंग्स में या बोलो अपने एक्सपेक्टेशंस में, तो एक्सपेक्टेशंस चेंज होनी ही है आपकी, उस जगह पर आप रुक नहीं सकते। दुनिया का हर एक इंसान टेक्निक्स नहीं करता, दुनिया का हर एक इंसान law of attraction भी फॉलो नहीं करता, दुनिया का हर एक इंसान मेडिटेशन नहीं करता, लेकिन मैनिफेस्टेशन हर किसी की लाइफ में होती है, क्योंकि हर किसी का तरीका डिफरेंट बन जाता है, क्योंकि एक्सपेक्टेशन एट the end जो होगी मैनिफेस्टेशन वो होगा। अब यहाँ पर अगर मेरी स्ट्रॉन्ग एक्सपेक्टेशन है कि मेरी लाइफ में अगर कोई desire है उसे manifest करने के लिए मैं सब कुछ करने को तैयार हूँ, जितना भी टाइम लगे देने को तैयार हूँ, पूरी ज़िंदगी लग जाए पूरी ज़िंदगी देने को तैयार हूँ, मुझे यही चीज़ चाहिए तो यही चीज़ चाहिए। उसके बाद दुनिया का कोई भी इंसान है आपको रोक नहीं सकता, चाहे वो जितना भी पावरफुल क्यों ना हो, चाहे आपके पेरेंट्स हो, चाहे आपका स्पेसिफिक पर्सन हो।
चाहे सरकार हो या कोई भी और हो, कोई नहीं आपको रोक सकता जब आपकी इंटेंशन इतनी स्ट्रांग होती है कि मुझे कुछ करना है तो करना ही है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको पर्सनल सबलिमिनल बनवाना हो या फिर मुझसे पर्सनल सेशन अपॉइंटमेंट लेना हो तो उसके लिए आप मेरे मैनेजर अमृत को कांटेक्ट कीजिएगा। उनका व्हाट्सएप नंबर पर, उनका व्हाट्सएप नंबर मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। और इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।